हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Alok Industries Ltd से रिलेटेड। ओके, इकतीस रुपए का स्टॉक है, क्या स्टॉक्स में जान है? क्या ये शेयर आपको एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है? 6.19% की आज की गिरावट देखी गई है, बट इससे पहले ये शेयर भागा भी था। ओके, मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके दिखाया नहीं, अदरवाइज आपको पता, मैं आपको बताना चाहूंगा कि 21 रुपीज़ पर हमने ये शेयर किया था। उसके बाद एक लगभग लगभग ये शेयर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आया, अच्छे खासे रिटर्न बनते हुए नजर आए। यहाँ से अगर हम, आ, मैं आपको दिखाऊं तो लगभग लगभग 77-80% के रिटर्न यहाँ पर बन गए। उसके बाद एक गिरावट है, क्या यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है या सेलिंग अपॉर्चुनिटी बन रही है, मैं सब कुछ आपके सामने यहाँ पर रखता हुआ नजर आऊंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे ओके यहाँ पर क्या लेवल्स बन सकते हैं वो जानेंगे। बट उससे पहले याद रखिएगा, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। ये वीडियो केवल एडुकेशनल पर्पज से बनाई जा रही है। ओके, तो सबसे पहले SUBSCRIBE कर लीजिए I am small cap investor को, चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, शेयर करिए, लाइक करें, कोई COMMENT है तो COMMENT भी करें। अगर कभी देर होती है, कभी कभी देर हो जाती है मुझे रिप्लाई देने में, बट सूनर और लेटर आपको जवाब जरूर मिल जाएगा। इन नंबरों पर यहाँ पर वीडियोस जाके देखिए, वीडियोस देखेंगे सीखने का मौका मिलेगा, काफी सारी चीजें यहाँ पर बताई गई है। ओके, और किस तरीके से चीजें चलती हुई नजर आ रही है, बारीकियां सीखनी है, ठीक है, कहाँ से शेयर मैं लेके आता हूँ वो सब चीज़ सीखना है, कैसे करेक्ट टाइम पे आप पकड़ सकते हो वो सब चीज़ सीखना है। तो याद रखिए ये कोर्स आपके लिए रखा गया है, जहाँ पर basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, क्यों क्या कैसे किस लिए के जवाब जब ढूंढ लोगे ना तो मार्केट आसान लगेगी। पच्चीस हजार रुपए का कोर्स है, 3 मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes सब कुछ दिया जाएगा। और एक बार कोर्स को कंप्लीट किया तो एक साल उस तरीके से एक्सपीरियंस ले लीजिएगा जैसे पढ़ाऊंगा। ओके, उसके बाद आपको पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको मार्केट में टिके रहना पड़ेगा। इन नंबरों पर नोट कर लीजिए, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. यहाँ पर क्वेरी से रिलेटेड कोर्स की डिटेल आप ले सकते हैं। ओके, कॉल मैसेज का कोई भी यहाँ पर चार्जेस नहीं है, एज वेल एज किसी को साथ में काम करना है। ओके, पोर्टफोलियो बड़ा है, ओके, 3 लाख, 5 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ साथ में हम काम कर सकते हैं। एक बार बात करके देखिए। ओके, बात करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली हम डिसाइड कर सकते हैं कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। आगे बढ़ते हैं, आलोक इंडस्ट्री की बात करें तो आलोक इंडस्ट्री किसकी ग्रुप का हिस्सा है, तो आप देखोगे RELIANCE इंडस्ट्री ने ओके यहाँ पर इस शेयर को इसे यहाँ पर खरीद लिया था पूरा का पूरा और यहाँ पर ओवरटेक कर लिया था। तो 75% के शेयर यहाँ पर अब प्रमोटर्स के पास है। एफ I S की बात करें, एफ I S ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई थी। डी I S की बात करें, डी I S की हिस्सेदारी लगभग ना के बराबर है। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के बाईस परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर नजर आती है। यहाँ पर आप देखोगे आ, कुछ इमीडिएट रिलेटिव्स है जो प्रमोटर्स से, ओके, वो यहाँ पर बेचते हुए नजर आए थे 2023 में जब शेयर भाग रहा था, ऊपर की तरफ आया था और गिर भी रहा था। इसके अलावा यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर एक्सचेंज होते हुए नजर आए शेयर। कंपनी की बात करें तो सबसे पहले पंद्रह हजार तीन सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए की कंपनी है, ठीक है। तो ये स्मॉल कैप कंपनी है और हमारे चैनल का नाम भी है I am small cap investor. तो ऐसे छोटे शेयर आपके लिए हम यहाँ पर लेके आते रहते हैं।
इसके अलावा बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंपनी की डेट की बात करें तो if I am not wrong यहाँ पर कंपनी के पास बोरोइंग है, है ना, अच्छी खासी तेईस हजार करोड़ के आसपास की बोरोइंग है, बट RELIANCE ग्रुप का हिस्सा है तो याद रखिएगा RELIANCE ग्रुप क्या कहा की काबिलियत क्या है कि अपने आप को डेट, नेट डेट फ्री बनाना। ओके, यहाँ पर डेट की बात करें अच्छा खासा यहाँ पर कंपनी के ऊपर डेट भी है। उनतालीस रुपए का हाई है, इकतीस पे शेयर चल रहा है, नेगेटिव बुक वैल्यू और फेस वैल्यू भी देखें यहाँ पर नेगेटिव है। बट अट्रैक्शन क्यों आता हुआ दिखाई दे रहा है, क्वेश्चन क्यों पूछते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे ना आप एक अच्छी खासी रैली होती हुई नजर आई है। ठीक है, कंपनी करती क्या है तो यहाँ पर देखिए कॉटन एंड पॉलिस्टर सेगमेंट में कंपनी TEXTILE के बिजनेस में काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देखेंगे including mending and पैके, packing activities, leather and other apparel products ये बनाती हुई नजर आ रही है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर विजिट करोगे तो आपको समझ में आएगा India largest vertical integrated technique textile companies है ये। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी से रिलेटेड पढ़ सकते हैं किस किस तरीके के यहाँ पर ये प्रोडक्ट्स बनाते हुए नजर आते हैं, कहाँ पर ये कंपनी है, क्या मैन्युफैक्चरिंग है, वो सब चीज़ आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। तो एक बार देख लीजिए इनके जो कस्टमर है सारे बड़े customer, H N M, Costa, Calvin, Calvin Klein, Zara, Marks and Spencers, ये सारे के सारे क्या है इनके ही क्लाइंट्स है। बात करते हैं कंपनी से रिलेटेड, आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न कभी ये शेयर 2007-8 में लगभग 80 90 100 रुपए के आसपास हुआ करता, गिरा, फिर उसके बाद 2020 में जब शेयर भाग रहे थे ये भी शेयर भागा, उसके बाद गिरता हुआ नजर आ रहा है और उस, उस दिशा की तरफ दोबारा दौड़ता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी की बात करें तो यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स आप देखेंगे तो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी के जो सेल्स है वो भी कम होती ही नजर आई है क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे। कंपनी नेगेटिव में तो थी, अभी भी नेगेटिव है, बट एक क्वार्टर पहले कंपनी यहाँ पर प्रॉफिट में थी। ठीक है, एज वेल एज यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखोगे लगातार नेट प्रॉफिट नेगेटिव आ रहा है। इसके पीछे का रीजन क्या है? इसके पीछे का रीजन है कंपनी की बोरोइंग। कंपनी के पास बहुत ज्यादा बोरोइंग है जिसकी वजह से आप देखोगे कंपनी इंटरेस्ट अच्छा खासा इंटरेस्ट चुकाती हुई नजर आ रही है। और जब इस तरीके से कंपनी इंटरेस्ट चुकाती है ना, कंपनी के ऊपर जब यहाँ पर ज्यादा बोरोइंग हो जाती है, इतनी बोरोइंग हो जाती है कि वो यहाँ पर किस तरीके से उतार पाए, एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है। ओके, उस केसेस में यहाँ पर कंपनी का नेट, जो नेट प्रॉफिट होता है ना वो नेगेटिव ही आता है। तो जब यहाँ पर आपको अच्छे अच्छे शेयर मिल रहे हैं तो इस तरीके के शेयर में ट्रेड क्यों करना। बट कभी-कभी क्या होता है आपको एक अच्छे लेवल्स मिलते हुए नजर आते हैं। जब आपको अच्छे लेवल्स मिलते हुए नजर आते हैं ना तो कभी फंडामेंट, कभी फंडामेंटल को साइड में रखना पड़ता है टेक्निकल के बेस पे। ठीक है, बट लॉन्ग रन की बात करें तो जब बुल मार्केट होता है ना तो घोड़े भी दौड़ते हैं और गधे भी दौड़ते हैं। तो गधे पीछे रह जाते हैं जब गिरने पे आते हैं तो, ओके, और जब घोड़े होते हैं ना वो ऊपर की तरफ निकल जाते हैं। ये मार्केट में कहावत है। तो आप देखेंगे तो अभी ये क्या आपको घोड़ा दिखाई दे रहा है या गधा दिखाई दे रहा है वो आपको यहाँ पर से समझ में आ गया होगा। ओके, कंपनी अपने डेट पे काम कर ले तो आपको यहाँ पर चीजें अच्छी नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। एज सच पिछले 11 12 13 साल की बात करें तो कोई यहाँ पर परफॉर्मेंस में कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं दिखाई दिया है। ओके, कंपनी के रिजर्व्स नेगेटिव होते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का बोरोइंग यहाँ पर अच्छी खासी है।
यहाँ पर अगर कंपनी अपनी बोरोइंग पे काम कर ले, कंपनी के रिजर्व्स बढ़ जाए, ठीक है, तो कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम करती हुई दिखाई दे सकती है। यहाँ पर और चीजें यहाँ पर बात करें तो पॉजिटिव कैश फ्लो है, बट इसका कोई मीन्स बनता नहीं है, ठीक है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न से रिलेटेड हम बात कर चुके हैं, बट कुछ चीज यहाँ पर चार्ट में दिखाई दे रही है, मैं चार्ट के ऊपर बात करूंगा, ठीक है। आपका काफी लोग कह सकते हैं फंडामेंटल अच्छे नहीं है, तो क्या, ठीक है, तो आ, क्या होता है कि कभी-कभी फंडामेंटल को साइड में रखना पड़ता है, टेक्निकल बहुत कुछ कहते हैं। तो क्या यहाँ पर वो टेक्निकल बन रहे हैं कि आप यहाँ पर बाइंग के बारे में सोच सकते हो, तो उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। बट उससे पहले याद रखिएगा बाइंग सेलिंग का कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, सिंपली मैं अपने लेवल्स देते हुए नजर आऊंगा, उन लेवल्स को हमेशा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि काफी बार मेरे पास कॉल्स आते हैं कि सर ये शेयर आपको बताया था, बट याद रखिए वीडियो को पूरा देखेंगे ना तो मैंने साथ में मैं एक स्टॉप लॉस को भी यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है, उसके जरूर फॉलो करना है। जब छोटे स्टॉक से रिलेटेड बातें करते हैं ना तो जब भागते हैं तो बड़े अच्छे नजर आते हैं, ठीक है, कि यहाँ पर देखिए ग्यारह रुपए से शेयर चालीस हो गया, चार गुना हो गया, बट इस चीज को भी देखो कि यही शेयर यहाँ पर तीस पैंतीस रुपए से यहाँ पर लगभग नौ दस रुपए हुआ था, तो उस चीज को भी आपको देखना है। तो वीडियो में आप बात करेंगे, उससे पहले SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। कोर्स करना चाहते हैं तो इन नंबरों को नोट करके कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। चार्ट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार्ट में एक अच्छी खासी तेजी होती हुई दिखाई दी। ओके, मार्केट में गिरावट आई, मार्केट में गिरावट आई। इसके अलावा यहाँ पर कंपनी के जो रिजल्ट है वो यहाँ पर नेगेटिव आते हुए दिखाई दिए, और जब यहाँ कंपनी के रिजल्ट ही नेगेटिव आ रहे हैं, कंपनी नेगेटिव परफॉर्मेंस कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पर गिरावट है। इससे पहले आप देखोगे कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही थी तो वो उसका रिवॉर्ड भी मिला, बट अभी शायद पनिश किया जा सकता है शेयर को, इस चीज को याद रखिएगा। दूसरी बात करें टेक्निकल क्या है, क्या रही है, टेक्निकल के बेसिस पे याद रखिए रिकमेंडेशन नहीं है बट लेवल देता हूँ। तो यहाँ पर टेक्निकल ये कह रहा है कि हम यहाँ पर कोशिश कर सकते हैं, बट कोशिश के लिए क्या है, कोशिश के लिए लगभग लगभग उनतीस रुपए सत्तर पैसे का एक स्टॉप लॉस बनेगा। इकतीस पांच की यहाँ पर आप इसी बेस पे यहाँ पर बाइंग कर सकते हो, बट याद रखिए एक रुपए के आसपास का स्टॉप लॉस, दो रुपए के आसपास का जो स्टॉप लॉस मैंने बताया डेढ़ रुपए का, वो यहाँ पर आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप इसे फॉलो नहीं करोगे, क्योंकि ये चीज यहाँ पर दोबारा आती हुई दिखाई दे सकती है, यहाँ से गिरी तो सीधे यहाँ पर यहाँ पर या फिर यहाँ पर सपोर्ट दिखाई देता है और भी नीचे जा सकती है। असली तेजी कहाँ से हो सकती है? असली तेजी हो सकती है ये ब्रेकआउट लेवल है पैंतीस रुपए का, ठीक है, पैंतीस रुपए पे यहाँ पर से अगर ब्रेकआउट होता है तो शेयर सीधे जा रहा है यहाँ पर तैंतालीस रुपए, और उसके बाद सीधे यहाँ पर अट्ठावन रुपए की जर्नी भी तय कर सकता है। तो अगर दो रुपए का डेढ़ रुपए का रिस्क ले सकते हो तो ये आपके लिए अपसाइड भी खुली हुई है, ठीक है। टाइम लग सकता है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है। जब बुल मार्केट आएगी तो घोड़े के साथ में जैसे कि मैंने बोला था गधे ही भागते हैं, तो ये भी यहाँ पर निकल चुक निकल जाएगा। बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, सिंपली चीजों को यहाँ पर सीखने पे ध्यान देना है। और यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न पे जाओगे तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न कभी ये शेयर दो हज़ार छः आठ में अगर मैं बीएसई के चार्ट पे निकालूंगा तो आपको दिखाई देगा सौ रुपये के आसपास भी था, ठीक है। तो सौ रुपये पे भी अगर पहुंच जाए तो ताज्जुब मत मांगिएगा कि हाँ सौ रुपये पे पहुंच गया। तो क्या होता है, चीज़ें इसी तरीके से काम करती हुई नजर आती है। कभी-कभी फंडामेंटल को लोग दरकिनार कर देते हैं। आप देखते ही है कि जिनकी सेल्स भी जीरो है वो भी लगातार अपर सर्किट में जा जाके यहाँ पर पाँच सौ हज़ार परसेंट के रिटर्न दे देते हैं और फिर ऊपर के लेवल पे फंसा देते हैं। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, ऐसे शेयरों में केवल फंसते हैं जहां पर अर्निंग अच्छी नहीं होती। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरीके के वीडियो आपको मिलते रहे। ओके, और यहाँ पर आप इन कोर्स को कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो, नंबर आपके सामने ही है। बाकी ये कोड लाइक कमेंट करिएगा। Thank you so much, God bless.